चाप्टर शिक्स ही चल रहा है अपना चीक है हमारे तीन टॉपिक रहे थे तीन टॉपिक में से बच्चा सबसे पहले करेंगे लिए टॉपिक नमबर टू कॉज एन इफेक्ट कॉज मतलब क्यों होता है यह बता हूं कारण चीक है प्रीजन बोज दू एक ही बात है इफेक्ट मतलब उसका प्रभाव या फिर उसका रिजल्ट कुछ हुआ ना हुआ जिस कारण से उसका इफेक्ट बढ़ा बच्चा सरकार ने सरकार ने क्या किया इंकम टेक्स इंकम टेक्स बच्चा टेक्स के रेट बढ़ा दिये क्या बढ़ा दिये उसका इफेक्ट क्या हु बढ़ गए तो automatic जिसमें आलू जाएगा वो सारी चीज़े automatic क्या हो जाती है महंगे हो जाती है तो अब आपको दो statement दियोंगे दो statement दियोंगे आपको identify करना है कौन सा statement reason है और कौन सा statement उसका effect है for example बच्चा दो statement है एक statement मेंने बताया आपको कि भाईया पेड़ बढ़ा हो गया पेड़ बढ़ा हो गया दूसरा statement में मैंने बताया क्योंकि इसमें पानी डाला गया था तो कौन सा cause और कौन सा effect है पानी डालना कारण है और effect क्या पेड़ बढ़ा हो गया बच्चा आजाए इन short आपके सामें दो statement देख रहे हैं जितना मां करूंगी बस उतना ही रीट करो दो statement रीट करो एवर्यबडी शूड वर्क हाड दूसरा ओनली वे achieve success is to work hard कौन सा रीजन और कौन सा effect है बताओ पर्स वाला क्या मैं कॉस बोल सकती हूं कॉस मतलब रीजन ही होता है न बच्चा हर कोई क्या करेगा मेहनत करेगा मेहनत करेगा तो automatic success मिलेगी simple question है heading क्या है cause and effects cause and effect दो statement दिए जाएंगे उन दो statement को read करना है read करने वाद आपको पहले identify करना कौन सा reasonable content उसका effect अब आपको a b c d e ऐसे multiple options दिए जाएंगे पहला read करो क्या बोल रहा है statement 1 क्या है reason और statement 2 क्या बोल रहा है response सही है क्या बस खतम बाखी की बढ़ने के ज़र रहती नेक्स कोशिन इक बार देखो पर्स क्या है अब मुझे बता दो फर्स क्या है पर्स वहला क्या है को बोलो reason बोले की बात है आपल में क्यों होता है तभी तो डॉक्टर क्या करता है वाइस करें बच्च उसमें प्रोटीन है उसमें विटामिन से तभी तो एडवाइस करता है क्या रहा है नेक्स्ट रीट करो पक्का जरूरी नहीं सब काउस हो जरूरी नहीं सब इपेक्ट हो सिटी में कर्फ्यू लग गया है एक बाद दूसरा भी पढ़ लेते हैं 24 आर्स पुलीस बच्चा पेट्रोलेंगी इस गोई ओन दी सिटी बच्चा कर्फ्यू लग गया कर्फ्यू लग गया है कि अधर फीस कीश्च का इसक्ट है रीजन पता नहीं है रीजन पता नहीं है तो कि मैं ऑपड़ा यह यह भी तो шटी है रोज एक्जरत की और देख्फेक्ट कौन सा अगरेET है पढ़ो अच्छे से प्शस्ट गरना पूरा चार्टर क्या है आपको इडेंटिपाइड कर दा है या तो दोनों रिज़न हो सकते हैं एक बात है एक एपक्त हो सकते हैं यह तो एक एक एंपक्त बच्चा लेकिन ध्यान देना यह भी कर्फियु की बात कर रहा था और पेट्रोलियुन क्यों लगा तो देखो statement one reason is statement two response त्टीक इसका भी और ऑप्षिन ऑपसित है सी क्या बोल रहा है वोध ही statement क्या है? not dependent reason दोनों का reason क्या हो सकता है? अलागलग लेकिन हमारे statement मी reason क्या था? same था, reason क्या था? same था, d क्या बोलता है one and two response लेकिन not बच्चा, यह क्या बोल रहा है? और आपको करना नहीं अपने करना है कि किस मिल्टार नहीं की आपको आपको सबसुन लेकिन दोनों का रिजन अलग लग है समझ में आरे ओप्शन देख लेते हैं एक दम लग है कर्फीं दी सिटी डॉक्टर एडवाइज आपल क्या है दोनों क्या है बच्चा वन टू रिस्पोंस है लेकिन क्या dependent है तब का रिजन क्या है अलग लग यह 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 भी एफेक्ट है यह भी एफेक्ट है लेकिन दोनों का रीजन अलग लगे समझ में आरे ओप्शन्स बस चलो सी वाला देखते हैं वान एंटू क्या बोल रहा है बोध दिस वान इंटू नॉट डिपेंडेंट रीजन मतलब दोनों के दोनों क्या है बच्छा रीजन वापस एक रिस्पॉंस ल अब बच्छे मुझे बेरी वेरी इंपॉर्टन टॉपिक चलो करना है यह बच्छा आपकी बुक में दो ही टॉपिक बच्छे वह क्या बच्छा कलेंडर आंड क्लॉप आज की क्लास पूरी के पूरी डेडिकेटेड है हमारी क्लॉप को लेका च्छे के पेज नमर धूंद चलिए ज्यान देंगे टॉपिक है बच्छा क्लॉप कैसी दिखती है मालू मैंना पॉक्ता चलिए गड़ी ऐसी दिखती है भाई आ जाए तीन चीजें हां ऐसी इसमें बच्छा तीन टाइप की सुईयां होती है जो बच्छमन से देखते वारे इन्हें हम मिनिट हैं बोलत अससंद प्लॉब नियुक है represented हिसं बच्छ प्लॉथ को सब्से होता है है तर्व कलर होता है बच्चे लेकिन कभी-कभी घड़ी तो आप स्कैर भी देखते हो लेकिन उसमें डाइल हमेशा स्कैर ही रहता है अगर ध्यान दोगे या फिर अंदर के जूस बने रहते हैं पॉइंट यह तरीके से बने रहते हैं कि आपको समझ में आ जाए तो हमेशा घड दोड़ी जोड़ी का शैप क्यों होता है जैडड़ी साथ कलो इसमें क्यों होते है सिक 152 12456 ऐसे कितने होते है कि लते है वो स्टी होते है द्धया हम् typa निदे का पूल रही है कि Dollar कि स्टी य कुओ को Section is Bar क्या जाता है क्या यह बात समझ में आ गई शेल यह बड़े सेकंड पॉइंक बचाश शॉट में बताएं मैंने फिर रीड करूंगी पहले शॉट में समझेंगे 60 minutes का एक circle होता है तो इसमें अंगल कितने को होता है 360 degree का आंगल होता है हाना जब एक पूरा circle एक सुई लेती है मतलग 60 minutes minutes हो जाएंगे तो एक तरीके से क्या जागा 360 360 डिगरी का एंगल तो कि मैं निकाल सकते हूं कि एक मिनेट में एक मिनेट में कितने अंगल बन रहे हैं बच्छा मैंस के फॉर्मुला ना कर सकते हैं या फिर बच्छा वापस से इस घड़ी पर आएंगे मुझे यह बताईए अगर मैं पूरा एक सर्कल काटती हूं तो कितने किए एंगल बन रहे हैं 360 360 इन्हें ने का फा голए मिनेट अब एक मिनेट क्या है उठे यह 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 वटा है इस ना होता है कितने का सक फिक्षा क्षड़ी के करना में six degree कि यह पाइस समझ में आ रही है अगर मैं ऐसे पूछ हूँ कि दो मिनिट का कितना है दस मिनिट का कितना है निकाल लो गए वापस 60 मिनिटी की अगर 360 degree होते हैं तो बच्चा एक मिनिट का क्या होता है six degree मैं एक मानिट एक मिनिट में कितना बनेगा मतलब 10 मिनिट में कितना बनेगा यह याद कर लिए तो बढ़िया तो पढ़नी है अगर टेबल नहीं पढ़ पार है तो क्याल्कुलेट तो कर सकते हो ना मान लो 60 में कितना बन रहा है 360 तो एक में 6 दिग्री मिकाल लो गए तुझ भी पूछा जाएगा पका पका बढ़ू आगे पहला पॉइंट समझ में आगया गड़ी का शेप क्या है तरकुलर इसमें 60 मिनिट के स्पेस होते है दूसरा पॉइंट क्या पढ़ा है मैंने अब भी बक्चा समझ में है więc RNA आगा है यह बहुक्त में अगया आखि बख में है आक बीख में गलेप लिख लिख है गलते में से क्या कर दिया हैिämän Castro में वह क्या लिख़ रिख है एसलिख है न वह डिगरी बनाना चाहते थे टाइपिंग करते वाग क्या कर दिया नali को ने डबल जीरो लगा दिया और यह गलती आपको पूरे चाप्टर में दिखेगी जो डिगरी होनी चाहिए तो डबल जीरो है मतलग यह इधर नहीं होना था का नहीं होना था तो प्लीज अपनी बुक में करेक्शन करते चलेंगे समझ मैं यह देफोर एक मिनिट कितने का करता है डूसरा पॉइंट समझ में आया चलिए तीसरे पॉइंट में पहले शॉट में बच्चा एक घंटे की बार तुरे इन वान आर मिनिट हैंड मिनिट हैंड मिनिट हैंड मिनिट वाली मिनिट वाली सिक्सी मिनिट एक घंटे में मिनिट हैंड कितने बार ट्रावल करती पांच मिनेट गिल्पी है गड़ी देखो मान लो अपी 10 बज़रे यह 10 बज़रे अब मुझे 11 बज़वाना है तो ग्यारा बज़वाना है तो 11 बज़वाने के लिए जो इतने बार काटेगी साट बार काटेगी क्योंकि एक बार काटेगी तो दस बचके एक मिनिट होगा जब दूसरा चक्कर काटेगी तो दस बचके दो मिनिट होगा मतलब एसे किते बार यह मिनिट हैं किते बार सरकल काटेगी कि यह बात समझ में आ रही है पका पका आप मैं कहले हूं आर हैं कितना शिप्त होती है पांच मिनिस अर्ण कितना शिफ्ट होती है पांच मिने और में इन कितने बाद सेखल काटती है तिस्टी तैम्स क्योंकि 10 बच के एक मिनट कैसे होता है जब एक बार में कित्ते चक्र काटे तर ताध्य था हो रही तुम बात समझ गाई लेकिन बच्चा जब आर हैंड अरन क्या कह रहा है मैं पहले तस में था अब 60 मिनिट सेरел काट लगी तो यह आरंड काहँ शिफ्ट होता है न Diamant यादा चलता क्या कि घजी देखने में पांच मिनियम् दिखणा इना सब्सक्राण कि इतुम इतने पांच Hearts इतना है के बास समझ में आई के बास समझ में आई पक्का और जब मेरे टेंड घूमती ही रहती है तो 360 डिग्री हो गया ना पहले चक्पर में 360 दूसरें भी 360 हर बार हो कितने अंगल लेती है 360 क्या यह तीसरा पॉइंट समझ में आया पक्का डाउट बता बता पूच्छ क्यों सिक्ट मिरेट 1 की बढ़ गूती है 10 से एग्स-बचक्ड दस बच के एक में इस साहला 1 के बभार गूम ही मृय चिक ता बच्च में होग हा ब्च अब धान दू धान देना तो दस बच नग चलै को अच्पर हो सिक्स्टी मिनेटS ट्राइवल होती आ एक ही बार होती है, उसी का 360 डिग्री होता है। बहुत जेनुरीन बात बोल इने बच्चा यह सर्कल है। यह 10 बज रहे है, इसर्कल आप तो दिख रहे है बच्चा यह minute hand है? Yes or no? Sorry. R hand है. यह क्या है? Minute hand है. यह क्या है? Second. बार बार घुमने वाली second hand होती है 60 times यही घुमेगी लेकिन shift किसमे होता है? यहाँ से यहाँ जाएगी फिर यहाँ जाएगी पिर यहाँ जाएगी यह एकी बाढ़ चक्र काटेगी लेकिन इसका base किस से जुड़ा है second से जुड़ा है ना हाँ second जो है वो 60 times होगी और इसका effect क्यों होगा एक minute shift होगी एक बार घुमिक तो एक minute इसमें आएगा दो बार घुमिक तो इसमें आएगा और इसका effect इसमें और जो आएगा मतलब सबसे ज्यादा गूमने वाली कौन है सेकेंड फिर एक बार चक्कर काड़ी की तो यह एक बार शिफ्ट होगी दो बार शिफ्ट होगी फिर बच्चा इसका इफेक्ट इतना होगा भाई तो बस पांच मिनिट आएगा कैंप समझ वारी है तो सबसे ज्यादा फृवारा शर्कल सेकेंड की फोमती है इसका इफिक्ट किसमें आता है मिनेट के तो में गंडे में में वह 60 टाइम सी होती है तौन एक चकर काड़ी एक तो एंगल कितने का होता है 360 लेकिन सेकेंड क्या बोलता है 360 डिग्री वो तो 60 टाइंप लेकिन मुझे बताओ आरेंड कितने बार लेता है पांच मिनिट ही शिफ्ट होता है तो इसका एंगल क्या होगा चीक है समझ में आगे न अब इंग शॉट यहां पर इंका फोकस क्या है एक गंटे में कि 1 गंटे में मिनेट हैं कितना शिफ्ट होती है कितने का आगल बनाती है अगर मैं आरेंड की बार करो है एक घंटे में ध्यान रकना एक हैं में और हैंड कितने का एंगल बनाती है सब्सक्राइब यहां निकाल लो गए नेक्स हैं बच्छा पूरा मैं हाना यह मौका दूंगे पहले समझ लो लिखने में टांगे तो जाएगा एक्चिल ही ठीक है समझते चलो फिर क्लोक पर पेंडीकुलर समझते हैं यह perpendicular मतलब 90 degree समझते हैं परपेंडिकूलर मतलब क्या 90 degree इन्होंने गोला 90 degree कब बनता है हर 15ало मिनेट में कि 90 degree देख रहा है धिल्किभी तो सकता है यह फिल्गत सकता है कि यह भी तो 90 degree हो सकता है हो सकता की निए होता मदेगा पक्पेंडिकूलर क्या यह अभी भी है मतलब 15-0 का गैप है ra Tod k इसनी का गार की हिले ही स्थेइट मनेगए अलेखा चैने हमेशा आएगा 15 मिनिट गाप है चोटी स्पर्पेंडीकुलर और पर्पेंडीकुलर हमेशा सीधे होता है क्या ना या मतुमारत हो सकता है जाती है कभी कब एक्दम स्टेट हो जाती है या फिर बच्चा इन्होंने क्या बोल दिया ऑपस्ट होती है ओपसी ना एक तरफ एक तरफ नीचे की तरफ तो बच्चा स्पेस कितना स्पेस बंढ रहे हैं 30 मिनिट्स का अंगल बताओ insidivity हो रहे हैं सएट 180 हो गया सएट 180 हो गया तब जाके क्यों गहुता है 360 डीकर के निचे का इस म्लाओ का ॉए वापस सबसे बहले क्या पड़ा सबसे पहला सबसे पहले साफ पो ने कर फॉलता है सब को 60 का दूसकों बने solids . दूसरा बोलता है 60 मिनिट में कितने का यंकल बनता एक मिनिट में मिनिट हैंड बच्चा एक पूरा चक्कर काटती है जिसमें गृते में कि अंगल सोरी एक घंटे में मिनिट हैंड एक घंटे में मिन इंट किसी नहीं बनाती है एक गंटे में आरेंड कितने का एंगल बनाती है यह याद रखना है यह बाई समझ मैं चली फिर बच्चा फूर्थ पुइंट क्या बोलता है जब परपेंडिकुलर होता है तो हमेशे क्या बनता है तो यहां लिखलो बहिया बनती कितनी की एंगल है 90 का बच्चा स्ट्रेट होता है और स्रेट लाइन प्लस ऑपस देट होता है तो 30 मिनिट्स को होता है और एंगल कितने का बनता है 180 डिग्री क्या यहां तक बात समझ भाएं यहां तक आगी तो यहां के बढ़ूंगी हांड बच्चा लिखने कर टाइन दूंगे एक बबस द्यांदो क्या लिखें बच्चा कई को इंसाइड मतलब एक के ओपर एक एक के ओपर एक दिखijnे बच्चा अग्दम 12 बजे को अपो और यहां पर यहां पर भी स्ट्रेट लाइन है तो इक्झाइम में पूछा जा सकता है स्रैट लाइन कब कब होती है स्ट्रैट लाइन होता है जब आप एक के ओपर एक होते हो और जब आप एक दnd sharing होते हो चाहिए याद करने वाला गंप नीजाय में पूछा जा सकता है कि भाहिया धिम भर में कितने गंटे उतें 23 गंटे इन 24 गंटों में इन 24 गंटों में बच्छा 22 टाइमस इन्हें क्या बोल看到 पहले दिन की बात कियं पूरे दिन के आदि दिन कितने गंट jo बनता बच्चा 22 ताइम्स जब आदे दिन में 22 ताइम्स है तो पूरे दिन में 44 ताइम्स इना डे याद करने का चले 7 पॉइंट क्या बोलता है भाई आदे दिन की बात करें तो किते बाद पर्पेंडिकुलर बनता है काउंड भी कर सकते हैं लेकिन काउंड लगेगा इतना याद करनो भाई आदे दिन में कितना 22 तो पूरे दिन में कितना चले इन्होंने बोला ओपोजेट जो क्लॉक है उसमें जो आर्स की जो मिनिल्स की यह सब जो है प्रहुला क्लॉक ऑपोजेट टू इच अधर बच्चा यह वाले की बात कर रहे है वने की डिग्री बना ना वने की डिग्री बनता है मतलब जो हमारी आर हैंड है और बच्चा ब्रेट है वो एक दूसरे के ओपसेट कितने टाइम्स होती है कैल्कुलेट करोगे दिमाघ लगाकर time लगेगा याप कलो न आधे दिन में 11 ताइम्स तो पूरे दिन में कितना कोई साइड मतला एक के ओपर आधे दिन में एक के ओपर एक कितना होता है 11 यह भी 11 है अब पूरे दिन में कितने बार होता है 22 वापस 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 7 point क्या बोलता है कितने बार पर पेंडिकॉलर पढ़ते हैं दिन भर में 44 times है以rab बंचा है को इसा ओड़ यो पर 28 तो कितने फिर दिंबर में बंचा कोंसाइट दिंबर कितने बार seperti दिंबर में 22 अगर मैंने पूछ省 जो दोबार हो opposite होता है, तब भी straight होता है coincide होता है तब भी 22 plus 22, किता होता है क्या बात समझ में आई confused हो गई कोई बात नहीं कोई बात नहीं straight line कब कब होता है straight line कब कब होता है जब coincide होता है और जब opposite होता है तो coincide किते बार होता है दिन भर में अगर आपका question यह है कि दिन भर में straight कितने बार होता है तो 22 22 कितने होता है क्या बार समझ में आ रही है 7th point समझ में आया परपेंडिकूलर 8th point समझ में आया opposite 9th point समझ में आया coincide बच्चे 10th point यह है hands of clock 44 times क्या होता है straight line per day मतब opposite भी 22 point size भी 22 total कितने times होता है बात समझ में आ गई पक्का पक्का नेक्स देखो बच्चा अब आप इसकी language पढ़कर confused हो जोगे इसके language में पहले मज़ो पहले concept को समझा क्या आपको यह गड़ी दिख रही है चलिए minute end 55 minutes fast चलती है comparison to क्या यह बात समझ में आई चलिए यह गड़ी है हमारी 10 बच रहे हैं ठीक है चलिए यह मारी घड़ी है सबसे वहले मैंने क्या बच्चा दस यह 10 बच गया हमारी कोई दिखकत अब बच्चा अगर 11 बच आने है मुझे तो यह यह शिफ्ट हो जाएगी पक्का और मिनेट हैंड पूरा चक्कर काटके दुबारा से बारा में आएगी न तो मिनेट हैंड इस आर हैंड के comparison कितने आगे चलती है 55 minutes पास चलेगी न तब जाकर इसको क्रॉस कर पाईगी कि बात समझ में मिनेट हैं 55 minutes फास चलती है ताकि वह क्या कर सके आर आरेंड को बीट कर सके क्या बात समझ में आप एक बाल लाइंग्वेज पड़ो बुक की मिनेट हैंड गैन उसको कितने मिनेट चाहिए आगे 55 minutes ओवर आरेंड के पर एक गंटे में उसे 55 minutes आगे चलना पड़ेगा ताकि बच्चा क्या कर सके क्या कर सके एक गंड़ा इन पॉइंट फ्रशन चाहिए क्या अगर मैं प्या कर दो लगेंड बजन किटना ऐग्वर प्रशन की फागई है यह एक ऐसके मिनेट कितना अगे चल रही हो से 55 minutes आगे चल रही है बात समझ ड़िए च्ड़िए लास्ट वेडि वेरी वेरी इंप्रॉंटिण जसको लिखन पढ़ेगा आपको इसके लिए लिखना पढ़ेगा पहले समझ लो मत देखना इसके स्टेटमेंट को फॉर्मुला अलग होते हैं इस फॉर्मुले को हम नहीं देखने वाले मैंने एक अलग सा इजी फॉर्मुला बनाया उस इजी फॉर्मुले को देखने हैं फॉर्मुला किस बच्चा मारा एंगल सबसे पहले क्या लिखना एंगल एंगल is equal to क्या लिखना बच्चा 11 divided by 2 अब इस फॉर्मुले की लॉजिक को नहीं बताऊंगे डिटेल में क्योंकि उसके भी पीछे फॉर्मुला बनाने के पीछे बच्चा बहुत बड़े concept होते उसके पीछे नहीं जा माइनस करना है बच्चा माइनस क्या करना है 30 लिखना है और फिर बच्चा आर्स क्या बात समझ में आई वापस सबसे पहले हमने क्या लिखा एंगल 11 divided by 2 मिनेट मतलब multiply by माइनस क्या बड़ेगा 30 आर्स क्या बात समझ में आगी यह फॉर्मुला है अब आपको मैं एक question बाकिक information गिवन होगी या तो आर बाकिक information गिवन होगी क्या यह बात समझ भाएं तो बस जो भी गिवन नहीं है उसे identify करना है फॉर्मुला लिखेंगे पटापट और इस पर बिस questions अभी आपको करवाऊंगी कि यह इंपोर्टेंट बच्चा और जो concept जो concept मैंने पढ़ा है वो theory-based दाएंगे ठीक है और थोड़े बात उसमें प्रैक्टिकल आ भी गया है कि भाईया दो मिनिट में कितने का अंगल बनता है ठीक है यह आपको अटोमेटिक कालकुलेट करना है दो मिनिट में कितने का ब अगर आपको ध्यान हो बच्चा कि 90 डिग्री कब बनता है जब फंदरा मिनिट होते हैं ध्यान दो हर पांच मिनिट में कितने का अंगल में है 30 30 30 तो ऑटोमेटिक होगे नाइन पी आज समझ में आ गया है चली फॉर्मुला लेख लिया कि जली लिखो चली फॉर्मुला लिख चुके हो बच्चा अब एक कोश्चन बेस्ट है कोश्चन देखो आपके की बुक में दे रखा है वाट इस ताइम बिट्विन दो बज़े से तीन बज़े के टाइम के बीच में कब ऐसा होता है कि जो हमारे मिनिट हैंड और जो आ रहे हैंड वो क् जब दो बज़े होंगे और तीन बज़ने जा रहे होंगे बच्चा दो बज़े के दो बज़ने से तीन बज़ने के बीच में कब ऐसा होगा कि हमारी मिनिट हैंड और हैंड एक दूसरे क्यों ऑपोस्ट होगी तीधा अंसर बता पहले बताना लॉजिक पहले बता यह दो बज़े गड़ी में आपको दो दिख रहें बच्चा पहले बच्चा दो बज़े कौनसा मिनिट है कौन सा रहे है अब जब तीन बज़े जा रहोगा तो कौन घूम रहोगा मैंने डादा घूमेंगा यह चोटी सुई यहां आर में आ जाएगी और यह घूम के फिर से वापक यहीं रहेगी ना बच्चा दो बज़े हैं दो बज़े आप तीन बज़े जा रहे हैं कब ऐसा होगा कि दोनों मादि मैंने दो दूसरा के ऑपकुआहीड हुँगे मतलब यहीं होगा रहें तो यह कहीं यहां कहीं जाएगा दिल्क इनका पार्यों आपने कि बताये हैं दो बच के मिनिस बज़े फार्टी हग ऑब बतायों कि रहे हैं फिक है अब बताय स्रेम बच्टीं करों यह अब जैसे दो बचते तो आरेंग थोड़ी दो शिफ्ट होती है तो यहां शिफ्ट कर दूँ यहां यहां और मिनिटेंग कहा होगी कहीं आट और नौ के बीच में अब ऑप्शिन्स देखो एबी सी दी तो समझ में आ रहे हैं जीब जीब सी बात हैं प्रशिन्स कोड़ बस अब आपको लगाना है कि तुम्हारी इमेजिनेशन है तुम दू बच के बीच में रही चांटा तो क्या लगाने का पारुरा जाता इसी दिन के लिए फॉर्मॲा क्या था बच्चा सबसे पहले अंगल मुझे बताओ क्या मैं पहले फॉर्मला से लिख सब्सक्राइब इन्होंने क्या है आर बच्चा आफ आपागव क्या आफिल त्यानकर भूति अपैसे ही च्रम यह सब्सक्राइब बनता यह बेता दो क्या 180 डिग्री बनता है मनों कैम ने थ्रोड़ा सब चइंज की जा जाए आधा घंटा испशमय थे तो समस्च बन रहे हैं बॉशेट तो संमस्च खूं क्यों की दिग् driving रिएविए टिगरी तो कि देना है तो जीрав डिग्री लिख देना घूँब और जाथ, घूँब कराई ना, मुझे दिखने में क्या लग रहे हैं। घूँब को ठीट में से ओपर पर क्नी कि आपना है। दो गूम कराई थी। अगर कहां दो है। कभी भी हमें देखने हमें क्या लग रहा है। तो कोई अंगल बनता नहीं है, for example, अभी जो given watch आपको दिख रही है, घड़ी जो दिख रही है, कितने का अंगल बन रही है, कितने का, तार्ट का, very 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 good, 60 डिग्री बन रही है, घूम के आगे, हमें क्या लेना देना, हमें अभी कितने का अंगल दिख रही है, 60 का, अगर opposite to each other कितने का अंगल बनता है, क्या मैं formula वापस लिख हूँ, पका, चलिए, पहले हमें अंगल मिलना था, मिल गया, 360, 180 डिग्री, लेकिन अंगल question, question हमेशा पढ़ना चैसे, उसमें given अग, opposite लिख रही है, वो कुद इंफ्रमेशन की देने, थोदे आपको निकालनी है, चीक है, अब इनोंने बुला है, बहिया, कितने मिनिट्स हो रहे है, कितने मिनिट्स हो रहे है, बहिया, हमें तो पता ही नहीं है, मिनिट्स पता है क्या, मिनिट्स से तो डूढ़ना है, दो बज़ कर सम्थिंग होगा, ये मालू मैं ना, दो बज़ कर सम्थिंग होगा, ये मालू मै है जोगा तुछ दो बज के समतिंग होगा हमेशा चोटा वाले लियोगा है कि दो ही दो अगर मैंने बोल दिया चार ते पांच के बीच में तो हमेशा कॉण साव ले 7 कई न चारे कि चार वस के समफिंग होगा तो 30 लिखा और multiply by क्या कर दिया किया यह बैस समझ मैं पटापट निकालो जल्दी निकालो calculate करो हम मिनिट्स निकाल रहे हैं इसमें मिनिट्स परता चलेंगे जो कि दो बच के ही something होगा 40 38 calculation mistake एक बाद फिर कर देखो 43.4 very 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 good 43.6 और किसी का आया एक खुद कर नला है देखने लगी कि मैंस बस calculate कर निया है मैंस देसे करते हैं कोई बात नहीं है कोई बात नहीं है कोई बात नहीं है यह तो multiply divided इसमें मैंस बहुत जादा आने की जुरत में है क्या मिस्टेक वितिया अनूच देख क्याल्कुलिशन मिस्टेक है बस कितना आया आया वेरी गुड 43.6 जिसका आगे वेरी गुड इसका मतलब क्यों गया दो बचके 43.6 यह सेकंड का बता रहा है एक दर इग्जैक्ट बता चल गया एक नौप्शन देखके तो अभी भी समझ में नहीं आया है पक्का लेकिन हमारा क्या है 43.2 इसका भी लॉजिक बताऊंगी पहले जो 43 तक पहुच गये पहले वो मुझ बताऊंगी आगे की बात मी कभी कबार क्या लिखा होगा ऑक्शन दे दिंगे बाग्यों कान बंद करना है मानसी और जिनका आगया 43 उनकी बार करी मानलो 43 11 711 लिख था है 43 611 लिख था है तो इसमों जाएगी कन्फूज है तो एक बार क्याल्कुलेट करना ठीक है चले कितने बच्चे का 43 43.6 आगया प यह तुम लग मल्टिप्लाई डिवाइड ही नहीं कर पा रहे हो इतने नलाएक हो एक्स मान के चलो भाई उसे अब देखो एम से घबरा रहे होंगे उसे एक्स मान लो एक्स करने की आदत है ना विश्या यह मेरे नलाएक बच्चो बच्चे पहले मुझे होता है यह फॉर्मूला है स्क्रीन में देखो यह फॉर्मूला है वैल्यू यह पुट करी बच्चा 30 को 2 से मंडिप्लाई करें तो कितना आएगा 60 सबका 60 आया यह पी सिखाना पड़ेगा तुम लोग को फिर हम इस माइनोस को उस तरफ लेकर जाएं फिर बच्चा जब भी जब भी यह अना 11 divided by 2 उस तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा उपर नीचे हो जाएगा 2 divided by 11 हो जाएगा मैं आट साइए एम यही रहेगा एम निकाले कितना हैगा लेकिन बच्चा इनको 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 इन्होंने कहाए कि अगर आप इसको ऐसे करोगे बच्चा या फिर मैं इसको यह बोलू यह लिख सकते हैं आप लोग ने डिवाइड भी कर लिया है इतना ही आये था 480 divided by 11 यही आये था अब आपने इसको डिवाइड किया डिवाइड किया ना ऐसे कि डिवाइड करते है 43 हाना क्या मैं इसे ऐसे लिख सकती हूँ नीचे 7 बच्चा तो यहां 7 लिख दिया और बच्चा यहां का 11 यह लिख दिया ऐसे लिख सकती हूँ ना बाकी बच्चे इसमें ना जाए पहले तो इसी में रहे जिसके पहले यह आगे फिर वो इस डिवाइड में जाना ठीक है जिसका यही नहीं आये मैं उसको क्या डिवाइड बताओं और यह बच्च्पन की मैट्स अरे भाईया ग्रामर की मैंने चूट दे रख थी ठीक है भाई दूसरी लांगवेज है इसकी चूट नहीं देने वाली मैं ना लाइक बच्चे डिवाइड ठीक है क्या यह अंसर आय गया दो बच्के कितना 43 मिनेट और कितने समझ में आ गई और कोशन करवाने पड़ेंगे यह ऐसा नहीं चलेगा तुम दो साथ बिल्कुल दूंगी जो चार अलग लग कोशनी चार ओप्शन थे इसने हो ता कर रही है अरे भाई इसलिए CS एंटरेंस में लोगों ने जानविट के रीजनिंग डाली कि दिमांग बिल्कुल भाईया डिवाइड नी करते बंद रहा भाई तुम मुझे बताओ इत्ती बड़ी कंपनी में जाओ मुझे बताओ डिवाइड करने के लिए करोगे मुझे बताओ लेकिन इस फॉर्मुले में क्या कैल्कुलेटर लगाओगे फ़ल बताओ ये तो दिमाग खुदी लगाना ने 60 तरफ जाएगा 11 का 2 उस तरफ जाके 2 का 11 ये तो खुदी करो ने कि ये भी क्यालकुलेटर करके देगा थोड़ा तो भाई ये लगाना पड़ेगा भाई इत्ती बड़ी कंपनी संभालने जारो यार तुम लोग किना पिटाई करनी पड़ेगी मुझे जिन बच्चों का आगे है वेरी वेर पीछे होती है बच्चा आप खुद जहां दो एक्च्टाइम होता है खुद की घड़ी में पांच मिट आगे दस मिट आगे करते हो अगर अगर अगल टाइम 10 है और तुम्हारी घड़ी में नौ बच्च के चालिस मिन्त हो रहा है कितनी पीछे है 20 मिनित क्या है बाई समझ तो यह पास्ट है कि स्लोव है पास्ट होगे न 10 मिनिट ठीक है चल बच्चा आपकी घड़ी में कितने बच जाए छे बच के करेक्ट टाइम क्या है कितने मिनिट लेट वे सब्सक्राइब करेंगे क्योंकि पहले एक टाइप जो समझा देना उस पर पहले कोश्चन कर लो ठीक है इसमें रोना दोना मत जाएगा क्योंकि यह उसी का एडवांस है पहले बेसिक तो कर लो चलिए बच्चा आपके बुक में जाएंगे पीछे जाएंगे पेज नमबर बच्चा नीचे आपको कलेंडर दिख रहा है बीच पे उन्हें कलेंडर का कॉंसेप्ट चिपका दिया है पेजपल्टो अ है 332 में जाओ मिल गया क्या यह इंपोर्टेंट फॉर्मूलास पेज नमबर क्या है 332 यह नहीं है ठीक है यह पुराना वाला है चीक है यार 330 330 में आपको मिला इंपोर्टेंट फॉर्मूला एन इक्वेशन पढ़ा पर रीड करेंगे पहला क्या लिख्या है मिनिट स्पेस रीड करो मुझे समझाओ सब पढ़ा चुक्यू रीड करो मिनिट स्पेस पूरा सर्कुलर His 60-60 मिनिट और उसको और क्या लिख्या है कौनसी स्मॉलर वन किसको बोलते है आर को बच्चा या फिर शर्ट ओ शॉट या विद्वेश्वें बोलते है मिनिट हैं या फिर लॉंग है कुछ अनू की बात बोली कॉमन सेंसाली बात बोली है नेक्स चलो 60 मिनिट्स बच्चा कुछ सुना सुना सा लग रहा है आगे चलती है जब वो पुरा एक घंटे को कवर करती है आर हेंट के गमपारज़ है कि कि ऐवरी आर हेंट हर घंटे में एक बर ऐसा होता है आप चाहिए दस बजुक्प हो जाता है थोड़ा सा शिफ्ट होता है मतला हर घंटे में पोटा है की नहीं बताओ the tradelineatin दो बार होता है या तो एको पर एक या तो ऑपोसिट है कि टू है तो हैं सक लिखेए बच्छा जब दो हैंड राइट एंगल बनाते राइट एंगल बना रहे मतलब नाइंटि डिग्र निडिदीडिग्री तो कितना इस पेस पांच पांच मिनिट करके अना तब जाकि वह वारा अंते स tipping होगी कि बॉभàng गुमती होगी वापस बारा गंटे में 16 ऩी दिगरी दॉब्चा चौब इस गंटे लौरी बार बच जाते हैं दुबारब ब्च नीन बर में कितने बारत होता है वरा अना एक सुबह और रात वाल ना इक सुबह कौन सा वाला बोलते हैं वेरी गुड अंगल मिनिट हैं की बात हो रही है यह तो रिपीट है ना 60 मिनिट में कितने का एंगल बनता है यह तो दूसरा ही पॉइंट पड़ा था ना दूसरा पॉइंट और यह सेम लिखा है फिर हम न आपे इस अने कि निकाल है ता की एक मिनीट में कितने का अ गल बनता है ऑच्क शही दीडिएक जो में व्क ट्रॉक के 8 डिक्ते के 12 मेर और कर्शन किया है मतलब कितने आ यह वेंगे हो इसा है मतलब कितने पीछे हो मतलब कोशन ऐसा लिखाओगे से वह ऐसा बता रहें क्या ये बाते समझ में आ गई अब आप कोशन करने के लिए eligible हो गयों मेरे साब से ठीक है पॉर्मुला याद है पक्का पेज नंबर क्या है बच्चा 332 रीड करो अच्छे से एंगल between बच्चा two hands of the clock टाइम क्या पोल रखा है बच्चा what is the angle कितना angle बनेगा two hands के बीच में the time shown by अगर घडी में किते बच्चे 6 बच्चके option दे रखा है बता ये calculate करकर बता calculate सीधा मुझे बता जल्दी च्चा बच्चके 30 मिनिट्स हो रहे हैं अगर ये च्चा बज़ रहे हैं और 30 मिनिट्स भी इतना ही हो रहा है कि मुझे बताए एंगल कितने का बनेगा 630 कर तो पटर पटर करती रहती पूरो टाइम चुपर है फॉर्मिला लगा लगा फॉर्मिला सब शांती से कर रहे हैं ना मन में बोलिये थे मुझे से मत बात कर में बात में सॉल्ट करूँगी मेरे साथ ही डिकस करने लगती जी जी सोधी दिया है अकील तिरको बढ़ा रही जल्दी लाए सब्सक्राइब कर रहे हैं और रहे हैं और रहे हैं और फॉर्मिला चिपका चलेगा चलेगा नेगेटिव कुछ माइनस फ्रसट घढ़ बाल कोई फरक पड़ेगा क्या ऑपेटीन इस करेक्ट आप्वेवोले माइनस ब्रस घड़ी में कोई फरक पड़ेगा ट्य फरक नहीं पड़ेगा तो 5 डिगरी लिखे है यह 5 डीग्री लिख यह 3 डीग्री लिख और यह बुक मैंने तुमको काता है यह गलती पूरी बुक में खर रहा थी है अहां गई भी चलकर की होगी कितने बच्चों को पहले बताओ 15 आगे पहले बसके लिए क्लाप करो बाकी बच्चों करो मैं तुम्हारी हल्प करों कि करो ट्राइ करो डून नहीं अगर आपको एंगल है वेरी गुड वही तुमक्या रही इस बुक में एक मिस्टेक कर रहे ना लाइक नो अभी तक ने सदा रहे कौन ट्राइटो कर कि मिनिट कितना लेंगे शेवचा के 30 मिट रहे रखा है ना आर्स कितना लेंगे बस बच्चा लगाना है फॉर्मुला चिपना है फॉर्मुला हार मान गई पहले वही तो आई ट्राइटो करो तबज में आया कि नहीं आये बताव दूसरा और कोशन करा रही फटापट हाँ एक्चुली मैं प्रिंटिंग मस्टे है टाइपिंग टाइपिंग प्रिंटिंग नहीं कितने बच्चों का आया है 15 बच्च बस यह फॉर्मला लगाना है अगया ना फॉर्मला चटका लोगे एक बर और सेकेंड कोशन कर लो कोशन अच्छे से बढ़ना प्रिंग कोशन है जो एक्जाम्टल में था बस डेटा बदल दिया है यह नहीं बना तो मैं अब गंडा लेकि पाउच जोंगी तुम लोग के पास प्रशन चाब पहला बना बना दूसरा वाला अप्राइट अच्छे को अच्छे पोन अलाव है तेरे हैं टेस्क में अलग से तुझको अलग से स्पेशल ट्रीटमेंट मिलेगा को निल्स कर रही है तो मैंने कहा था ना कहां लिखेंगे दिखाना लीड करवाना नहां नलायक बाकि सब बच्चे तो नलायक या बुद्धू है कि इसमें कर रहे हैं कितना अब मैं क्या रूए कि यहां ध्यान देना अब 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 तो फॉर्मुला है वेरी गूड वानेटी डिग्री लिखू मिनिट्स तो निकाल नहीं है त्री और फॉर लिखा तो क्या लेना मिशा बस बच्चा फॉर्मुला लगाने कितना आया अब पॉर्टी नाइन क्या बात समझ में आ इगा झाय बागी कोशिंद लगा लेना पांच बच्चा मेरी बात सुन तो टोटल यहांपे कितने कुशिंद दिखरे दस पूरे दस के दस क्लॉक नहीं है दो मिनीच पूरे दस कोशन है दसके घुरण के नहीं है पांच यहां तक बच्चा